Hello everyone, welcome to Destiny Commerce Academy. जैसे कि आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है एक poster PGT subjective question test series के रिगार्डिंग है। HPSC PGT commerce 2023 के अंदर जो भी सब्जेक्टिव पेपर होने वाला है, अभी ऑब्जेक्टिव का जो स्क्रीनिंग का टेस्ट है उसका रिजल्ट आउट हो चुका है। तो जिन बच्चों ने क्वालिफाई कर दिया सबसे पहले तो उनको कॉन्ग्रेचुलेशन। और अगर आपने हमसे बैच ख़रीदा है, चाहे वो एमसीक्यू के रिगार्डिंग हो और चाहे pgt का आपका ऑब्जेक्टिव पेपर के लिए बैच ख़रीदा हो, तो वो प्लीज़ जिसका क्वालिफाई हुआ है तो वो कमेंट कर सकते हैं, ताकि और बच्चों को भी मोटिवेशन मिले कि हाँ यहाँ से पढ़ के हमारा क्वालिफाई हो, हो चुका है और आगे भी होगा। तो दो बातें आपसे शेयर करना चाहता हूँ। पहले तो जिसने भी HPSC PGT का batch Destiny Commerce Academy platform से बाय कर रखा है, यानी कि Destiny Commerce Academy app download कर रखी है और वहाँ से HPSC PGT का बैच पहले से बाय कर रखा है, उसके रिगार्डिंग आपको पता है HPSC PGT के दो पेपर, एक तो ऑब्जेक्टिव जो हो चुका है जिसका रिजल्ट भी आ चुका है, और एक सब्जेक्टिव, ठीक है ना, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव, इन दोनों पेपरों का जो सिलेबस है वो सेम है। तो यहाँ पर मैं लिख भी देता हूँ, सेम सिलेबस है। तो सेम सिलेबस सिलेबस है तो इसके रिगार्डिंग तो अलग से कोई बैच नहीं बनाएंगे कि आपको थ्योरेटिकल कंसेप्ट बताया जाए, क्योंकि सारा का सारा सेम ही है। तो जिन बच्चों ने ऑब्जेक्टिव ले लिया था तो वेल एंड गुड, और जो बच्चे रह गए थे लेकिन उनका क्वालिफाई हो गया है तो वो सब्जेक्टिव पेपर के लिए सबसे पहले तो Destiny Commerce Academy app download कीजिएगा और वहाँ पर HPSC PGT का बैच है वो ले चुके हैं आप, ठीक है। अगर किसी का एच टेट के रिगार्डिंग है तो H TET and PGT commerce नाम से बैच मिलेगा आपको, H TET and PGT commerce. Destiny Commerce Academy पे जाइएगा और ये बैच मिल जाएगा, और जो रहने वाला है दो हज़ार रुपये का। याद रखना इसमें HPSC PGT का जो ऑब्जेक्टिव पेपर हुआ है, ठीक है, वो प्लस में सब्जेक्टिव के रिगार्डिंग, क्योंकि सिलेबस सेम है तो ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों पेपर के लिए HPSC PGT का वो बैच रेलिवेंट रहने वाला है। अब बात करते हैं सर प्रैक्टिस की। तो ये जो बैच है जो आप पोस्टर देख रहे हो, ये सब्जेक्टिव क्वेश्चंस कैसे आएंगे, उनको कैसे अटेम्प्ट करना है, तो उसके रिगार्डिंग है, ठीक है ना। अगर आपको सिलेबस करना है तो आप HPSC PGT का बैच बाय कर सकते हैं Destiny Commerce Academy ऐप से। और सिलेबस तो करना ही करना है, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे थे कि सर हमारा तो हम ज़्यादा पढ़े ही नहीं, हमारा वैसे ही हो गया है, लेकिन अब हम चाहते हैं कि हम पढ़ के कुछ करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप जो Destiny Commerce Academy app है वो डाउनलोड कीजिएगा और वहाँ पर H TET and PGT commerce नाम से आपको एक थंबनेल मिल जाएगा, पोस्टर मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आप बाय कीजिएगा। याद रखना ये जो बाय कर रहे हो सब सिलेबस के रिगार्डिंग है, जो सिलेबस आपका दिया गया था, क्योंकि वही सेम डिटो सिलेबस कॉमर्स के रिगार्डिंग ऑब्जेक्टिव में था और वही सब्जेक्टिव में है, ठीक है। तो सिलेबस को करवाने का पैटर्न स्टाइल तो सेम ही रहता है। अब बात करते हैं क्वेश्चंस के रिगार्डिंग। पहले एमसीक्यू बैच आपने लिया ही था, लेकिन अब एमसीक्यू नहीं आने वाले, अब सब्जेक्टिव पेपर होने वाला है। तो इस सब्जेक्टिव पेपर के रिगार्डिंग ही एक टेस्ट सीरीज हम लॉन्च कर रहे हैं, जिसका प्राइस रहने वाला है दो हज़ार रुपये। कितना रहने वाला है? दो हज़ार, ठीक है। इसके अंदर हम आपको करवाएंगे जो प्रीवियस ईयर, जैसे हमने ऑब्जेक्टिव में करवाया था, एमसीक्यू बैच में करवाया था, वैसे ही सब्जेक्टिव के अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवाएंगे आपको। वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कॉमर्स के अलग-अलग एग्जाम में आए हैं, लेकिन वो सब्जेक्टिव नेचर के हैं। सब्जेक्टिव इन द सेंस है कि लाइक आपका ये मान लो कि फाइव मार्क्स में क्वेश्चन आ गया, टेन मार्क्स में क्वेश्चन आ गया, तो क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट करना है और कौन कौन से जो क्वेश्चन है जो मोस्ट रेलिवेंट है, ठीक है, ये क्वेश्चन हम आपको करवाएंगे। इसके साथ साथ इनकी पीडीएफ भी हम आपको प्रोवाइड कराएंगे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की। आपने बिल्कुल सही सुना, इसकी पीडीएफ हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। तो अगर आप ये बैच बाय करना चाहते हैं तो जल्दी से आप ऐप डाउनलोड कीजिएगा और वहाँ से ये कोर्स आप इजीली बाय भी कर सकते हैं, ठीक है। और इसके रिगार्डिंग जल्दी ही आपकी वीडियो डेमो क्लासेज है, एक दो वो पब्लिश हो जाएगी। तो आप होप सो आप समझ में आ गया होगा मैं कहना क्या चाहता हूँ कि सिलेबस के रिगार्डिंग अलग कोर्स बाय करना पड़ेगा और सब्जेक्टिव क्वेश्चन के रिगार्डिंग अलग कोर्स बाय करना पड़ेगा, ठीक है। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के साथ। Okay, thank you, thank you all of you.